नमस्कार दोस्तों, हमारे साथ आज हैं श्री ललित ठुकराल जी, जो कि NAEC Noida apparel export cluster के चेयरमैन हैं और यहाँ की जितनी भी अपैरल इंडस्ट्रीज़ हैं उनको सबको आप ही हेड करते हैं और नोएडा को अपैरल सिटी या सिटी ऑफ अपैरल का दर्जा दिलाने में आपका ही योगदान है। आप ही ने सरकार से बात करके, माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी से बात करके इस शहर को अपैरल सिटी का दर्जा दिलवाया है। और सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है, आपका अभिनंदन है हमारे चैनल में।
नमस्कार।
और मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आपकी एसोसिएशन के बारे में पहले थोड़ा सा आप एक इंट्रोडक्शन अपना दीजिएगा कि आपकी एसोसिएशन जो है, अपनी क्लस्टर जो है वो क्या करती है।
देखिए, नोएडा अपैरल एक्सपोर्ट क्लस्टर जो है वो गारमेंट इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट करती है। हमारे नोएडा के अंदर लगभग 4000 से ऊपर कारखाने हैं गौतम बुद्ध नगर में, और यहाँ से जो एक्सपोर्ट है वो 40,000 करोड़ से ऊपर होती है सालाना, और डोमेस्टिक का 10,000 करोड़ का माल बनता है यहाँ से। और इसमें लगभग 10 लाख लोग डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जुड़े हुए हैं। इसको सिटी ऑफ अपैरल का दर्जा दिया। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट जो आदरणीय मुख्यमंत्री जी की जो एक महत्वाकांक्षी योजना है, उसके अंदर इसको सिटी ऑफ अपैरल का दर्जा दिया गया, क्योंकि यहाँ से बहुत एक्सपोर्ट होती है, गारमेंट बनते हैं और फॉरेन एक्सचेंज भी बहुत आता है।
जी।
अभी हम यहाँ पे एक अपैरल पार्क बनाने जा रहे हैं यमुना एक्सप्रेस वे पे।
जी।
उसमें लगभग जिसमें पोजीशन मिल गया है, अब कंस्ट्रक्शन शुरू हो गई है, लगभग 1.5 साल 2 साल के अंदर वहाँ पर 10,000 करोड़ के एक्सपोर्ट का इजाफा होगा और 3 लाख महिलाओं को वहाँ रोजगार मिलेगा।
जी।
तो हमारी इंडस्ट्री में महिलाएं बहुत ज़्यादा काम करती हैं, महिलाओं का काम है, और हम वहाँ पर स्किल डेवलपमेंट के जरिए महिलाओं को प्रशिक्षण दे के हम सबको वहाँ रोज़गार देंगे।
जैसे आपकी इंडस्ट्री है तो यहाँ पर महिलाएं भी काम कर रही हैं और भी लेबर हैं, तो श्रम कानूनों के अनुपालन के लिए, श्रम कानूनों के लिए आप लोग किस तरह से अपने जो सदस्य हैं आपके एसोसिएशन के, उनको आप लोग सलाह देते हैं, उनको आप लोग जागरूक करते हैं?
देखिए, हमारी जो इंडस्ट्री है ना, वो बड़े बड़े स्टोर से काम करती है।
फॉरेन के जितने बड़े स्टोर्स हैं वो सब कंप्लाइंस कंपनी से काम करते हैं, तो हम अपने कंप्लाइंस सब पूरी करते हैं, जिसके अंदर लोगों का मिनिमम वेतन देना, ESI, PF और भी जो सुविधाएं हैं वो सभी संपन्न की जाती हैं। और लेबर, अगर हम लेबर का ध्यान नहीं रखेंगे तो हम काम कैसे करेंगे?
जी।
लेबर की एफिशिएंसी बढ़े उसके लिए हम जो कुछ भी कर सकते हैं वो हम करते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि ESI में उसका इलाज नहीं हो रहा ठीक तरह से, वो परेशान है, तो उसको हम प्राइवेट में भी कराते हैं, उसका पैसा भी कंपनी देती है। तो ऐसा नहीं कि उसको खाली ESI दे दिया तो उसको वहाँ फेंक दिया, ऐसा नहीं है। हम लोग जितने भी हमारी इंडस्ट्री के वर्कर्स हैं वो सब हमारे परिवार की तरह है। ये हमारा एक संदेश सबको होता है। और सब वर्कर भी हमें, जो मुझे पर्सनली जानते हैं कई सालों से, जो हमारे यहाँ कभी काम भी नहीं किया, उनको भी कोई तकलीफ होती है, अगर मुझसे कोई अप्रोच करता है तो मैं उसकी बिल्कुल जो मदद हो सकती करता हूँ।
नहीं, ये तो है ही है, क्योंकि हम अगर देखें तो वर्कर की वजह से ही हमारी इंडस्ट्री चल रही है और हम उनकी वजह से ही हम भी सरवाइव कर रहे हैं, तो हमें भी हमारी भी ड्यूटी बनती है।
इंडस्ट्री है, बिल्कुल ठीक बात है, या बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और इसमें क्योंकि आपने बताया कि हमारी इंडस्ट्री में लेडीज़ वर्कर ज़्यादा हैं, तो लेडीज़ वर्कर के लिए जैसे हर कंपनी में आईसी कमेटी होनी अनिवार्य है।
हाँ, देखिए, आपसे मैंने कहा कि हमारे यहाँ कंप्लाइंस होती है सब, और सब आईसी कमेटी भी होती है, पॉश कमेटी भी बनी होती है, सब उनके महिलाओं की अलग अलग कमेटियां बनी होती हैं, सब फैक्ट्रीज के अंदर है। तो महिलाओं को तो बहुत ही, क्योंकि महिलाएं ज़्यादा है तो उनका ध्यान तो रखना हमारा फर्ज है, और तो हम रखते हैं सब, उन्हीं की वजह से तो फैक्ट्री चलती है।
हाँ। जी जी जी। जी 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 जी।
अगर महिलाएं नहीं होंगी तो कैसे चलेंगी?
बिल्कुल सही कहा। इसमें एक चीज़ और थी, जैसे कि अगर आपकी इंडस्ट्री है तो आपकी इंडस्ट्री apparel industry, क्योंकि सिटी ऑफ अप्रैल नोएडा को बना दिया गया है, तो इसमें आपकी इंडस्ट्री को गवर्नमेंट से क्या सुविधाएं चाहिए कि वो और आगे बढ़े, या क्या दिक्कतें आ रही हैं आपको कि जिनको कि गवर्नमेंट, क्या हर्डल्स हैं जिनको कि गवर्नमेंट को दूर करना चाहिए?
हमारे को सरकार हर तरह की सुविधा दे रही है, हमें सरकार से कोई शिकायत नहीं है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिसके अंदर थोड़ा ध्यान दिया जाए तो हमारी इंडस्ट्री बहुत तरक्की कर सकती है। जैसा कि हमारे यहाँ ये देखिए कि 160 लाख करोड़ की एक्सपोर्ट है, जिसमें से 40,000 50,000 करोड़ की एक्सपोर्ट जो है वो सिर्फ बड़े बड़े लोगों की है, और जो MSME है उन सब की मिला ली जाए तो 120 लाख करोड़ उनकी हो जाती है। लेकिन हमारे यहाँ जो पॉलिसीज बनती हैं वो MSME के लिए कम बनती हैं या उसका वो बेनिफिट नहीं उठा सकती हैं।
कम होती है।
अगर सरकार MSME को फैसिलिटीज दे, बैंक कोऑपरेट करे, बैंक उनको लिमिट्स दे, तो MSME ही सबसे ज़्यादा रोजगार उत्पन्न कर रही हैं। तो वो डेफिनेटली अगर वो मेहनत करेंगे, अगर अपने काम को डबल करेंगी तो 120 लाख करोड़ का मतलब होगा 240 लाख करोड़।
सही कह रहे हैं।
जी।
जो कि हम पिछले कितने सालों से 15 बिलियन, 13 बिलियन, 14 बिलियन पे घूम रहे हैं।
जी।
बांग्लादेश कहाँ 25 बिलियन से 50 बिलियन हो गया 10 साल में, हम वहीं खटके हुए हैं। इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है, जो हमारी बड़ी इंडस्ट्री है, बड़े एक्सपोर्टर्स हैं जिनके पास बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उनका पिछले 3 साल में जो उनकी एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ है, सब स्कीम्स लेने के बाद सरकार की 8% हुआ है, और जो बाकी MSME है सारे, उनका 18% बिजनेस गिरा है, ग्रोथ कम हुई है उनकी, ग्रोथ नहीं हुई बल्कि गिर गया 18%।
ओके, समझ गया। गिर गया।
तो एक तो ये 18% का लॉस नहीं होना चाहिए था। अगर सरकार MSME के लिए कुछ ऐसी स्कीम लेके आए कि ये अपने व्यापार को डबल कर सके, तो उससे मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारी जो हम 15 बिलियन पे अटके हुए थे, हम 30 बिलियन में 2030 तक पहुंच सकते हैं। सिर्फ MSME एक ऐसा सेक्टर है जो कि हमारे गारमेंट ट्रेड को ऊपर ला सकता है, इसी पे सबसे ज्यादा रोजगार है, महिलाओं का सशक्तिकरण भी इसी से होता है, और सब लोग इसमें आज की तारीख में हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने की वजह से, ये जो MSME की बात कर रहा हूं, आज बांग्लादेश में इतने क्राइसिस हुए जिसका हम बेनिफिट, हम मतलब आपदा में अवसर की बात ले तो वो भी नहीं ले सके।
जी। अवसर।
हालांकि वो बांग्लादेश जो है वो हमारा मित्र देश है, उनके साथ ऐसा हुआ वो अच्छा नहीं लगा हमें, लेकिन क्या करें, अब वो हम अवसर को नहीं कैश कर सके, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। अगर आज हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर होता, आज हमारे जो ये अभी जो हमारे सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है, जो पार्क, टेक्सटाइल पार्क उन्होंने PM मुद्रा स्ट्राइक जो डेवलप हो रहे हैं, वो अगर हो गए होते तो हमें कपड़ा इजीली मिल जाता, हम इसको कैश कर सकते थे।
develop करने का।
आज एक पार्टी ने मेरे यहाँ नोएडा में एक ऑर्डर आया 3 लाख पीस का, उसका जो कपड़ा है जो मिल से, वो बड़ी मिल बनाती है, वो कपड़ा उस मिल से 2 महीने के बाद डिलीवरी मिलेगी उसको, और उस बायर को 35 दिन के अंदर माल चाहिए। तो हम तैयार नहीं है, हमें MSME को तैयार सरकार करे ताकि MSME कभी भी इस चीज को जो अवसर मिले तो उसको कैश करे और देश की अर्थव्यवस्था को बढ़ाने में, देश में रोजगार को बढ़ाने में MSME पूरा मदद कर सके।
बांग्लादेश की बात आई तो बांग्लादेश में क्या रीजन है कि बांग्लादेश का जो apparel industry है हमारे यहाँ से आगे है या हमारे यहाँ से मतलब वहाँ ज़्यादा बाहर आते हैं, ऐसा क्या रीजन है?
देखिए,
क्या मतलब कंपेरेटिव हम चाह रहे थे क्या?
उसका ऐसा है कि बांग्लादेश फॉरेन ट्रेड एग्रीमेंट है FTA, जो कि इंडिया का फॉरेन कंट्रीज के साथ नहीं है। उनको जब वो माल बांग्लादेश से बनाते हैं, जब वो बाहर भेजते हैं तो उनको 10%, 9%, 12% जो ड्यूटी है वो नहीं लगती है। जो हम यहाँ से बना के बेचते हैं तो 10%, 9%, 12% जो ड्यूटी होती है आइटम के हिसाब से वो लगती है। तो बाहर जो उनसे माल लेता है 10% तो उनको वैसे सस्ता पड़ गया, वहाँ लेबर भी सस्ती है, प्लस वहाँ की सारी इकॉनमी गारमेंट के ऊपर डिपेंड करती है। बांग्लादेश में सबसे ज़्यादा बिजनेस व्यापार सिर्फ यही है, गारमेंट।
गारमेंट है। ओके।
हमारे यहाँ से कच्चा यान बहुत जाता है, बहुत कपास जाता है, मतलब कपड़ा जाता है, मतलब कपड़ा भी जाता है और यान भी जाता है। वो बनाते हैं और वहाँ उसको प्रिंट करते हैं और करके भेजते हैं, वहाँ से माल बना के भेजते हैं। तो उनको ऑल टुगेदर जो बाहर खरीदते हैं उनको 14 से 15% सस्ता मिलता है। जो माल हम $5 में बेचने की बात करते हैं वो $3.5 में बेच देते हैं। तो वो एक कंपटीशन इतना है, तो इसलिए वो बाहर वहां से माल लेते हैं और वहां पे 6-6 महीने साल साल की प्लानिंग करते हैं कि उनको सस्ता पड़ता है, हमारे यहाँ से महंगा पड़ता है। इसलिए बांग्लादेश की एक्सपोर्ट एकदम ऊपर गई। देखिए, इंडिया की एक अपनी पहचान है। हिंदुस्तान में कई ऐसी चीज़ें बनती है जो कहीं नहीं बन सकती, ठीक है, उन सब के ऑर्डर हमारे यहाँ आते हैं।
जी
हमारे यहाँ क्या खूबसूरत सीक्वेंस की ड्रेसेस बनती हैं, क्या और तरह की ड्रेसेस बनती हैं, बायस कट गारमेंट्स बनते हैं।
जी।
बांग्लादेश में सिर्फ बेसिक बनते हैं, ज़्यादा लेसेस लगे हो, इस चीज़ें भी लगी हो, बन जाती है। लेकिन जो स्टाइलिश है और जो फैशन है वो इंडिया में है।
इंडिया में।
तो फैशन की वजह से हम बेहतरीन काम कर रहे हैं, लेकिन इसको और बढ़िया कर सकते हैं।
मैं ये भी जानना चाहूँगा कि जैसे जो भी श्रमिक या जो भी लेबर आपके यहाँ काम कर रही है तो उनको प्रशिक्षण की भी आवश्यकता होती है, तो उनके कौशल विकास के लिए आपकी एसोसिएशन क्या स्टेप ले रही है, क्या कर रही है?
देखिए, कौशल विकास जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आज हमारे यहाँ भी कुछ लोग वर्कर ऐसा काम कर रहे हैं इंडस्ट्री के अंदर जिन्होंने कभी कोई प्रशिक्षण नहीं लिया, वो क्वालिफाइड नहीं है, वो सिर्फ एक्सपीरियंस है काम करने का, वो काम कर रहे हैं। अभी सरकार ने बहुत अच्छी हमारी पॉलिसी बनाई है, उन्होंने स्कीम दी है कि आप उनको प्रशिक्षण भी दो ताकि और उसमें एक्सपर्ट हों वो और काम कर सकें। इसके लिए हमारा नोएडा अपैरल एक्सपोर्ट क्लस्टर अगले हफ्ते एक पोर्टल लॉन्च करने जा रहा है, जिसके अंदर कौशल विकास का कौशल गंगा के नाम से, कौशल विकास गंगा के नाम से 2-3 कोर्सेज हैं अलग से, जो हम उस पोर्टल में डिक्लेयर करने जा रहे हैं। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या, उसमें लोगों को ट्रेनिंग भी मिलेगी, लोगों को जॉब भी मिलेगी। जैसे एक एम्प्लॉयर है, उसको 1000 आदमी चाहिए, टेलर चाहिए, 50 आदमी उसको चाहिए सुपरवाइजर, 100 आदमी चाहिए उसको चेकर। तो उसके QR code है सबकी कैटेगरी के, वो उस QR code को उसमें डालेगा कि मेरी ये रिक्वायरमेंट है हमारे पोर्टल में। और उसके पैरेलल जो हमारे पास जो वर्कर हैं जिन्होंने रजिस्टर्ड किया हुआ उसमें, उसी QR code के अंदर अगर अपने पास वहाँ 500 है और उनको 1000 चाहिए तो 500 हमारे सर्टिफिकेट के साथ, क्वालिफाइड सर्टिफिकेट के साथ वो वहाँ पे जाएंगे, उनको जॉब मिल जाएगी सीधा।
क्योंकि उनको सर्टिफिकेट उनके पास है।
ये तो बहुत अच्छी बात है।
और जो 500 उनको और चाहिए नहीं है, तो उसके लिए जो हमारे संस्थान है हम उनको उसको भेजेंगे, भाई इनको 500 आदमी ट्रेन करके तुरंत दिए जाए, तो 500 आदमी उनको ट्रेनिंग मिलेगी और उनके पास तुरंत चले जाएंगे। तो ये हमारे ट्रेड में जो वर्कर्स की आपूर्ति करना ये बहुत ज़रूरी था, जिसके ऊपर हमने बहुत सोचा समझा। कौशल विकास योजनाएं बहुत आ रही हैं, लेकिन वो कहाँ जा रही हैं, कैसे जा रही हैं, वो बड़ा एक अजीब सा मतलब जिसकी अप्रोच है वो ले गया, जिसकी नहीं है वो नहीं मिला। लेकिन इसके अंदर क्या है, ये सब ओपन सबके लिए है और इसमें किसी का पैसा लगने वाला नहीं है। ये हमारी इंडस्ट्री की एक सच्ची सेवा है और सब वर्कर्स को जॉब मिलेगी इसमें, हर तरह के वर्कर को। इस पोर्टल को एक्सटेंड करेंगे, किसी को बिजली वाला चाहिए, किसी को प्रेसमैन चाहिए, फैक्ट्री के लिए जो कुछ चाहिए वो भी इसके अंदर अपना करें।
अच्छा, समझ गया। इलेक्ट्रिक
उनके सब अलग QR कोड होंगे।
मतलब हर ट्रेड के
अगर आपको बिजली के 4 इलेक्ट्रिशियन चाहिए फैक्ट्री के लिए तो आप उसमें जाइए, QR code में रिक्वायरमेंट डालिए, तो आपको उसी QR code के लोग आपको कॉन्टेक्ट करेंगे विद the certificate कि they are qualified, like they have taken the experience.
इलेक्ट्रिशियन, हाँ, अवेलेबल हो गए,
अगर कोई आदमी ने सर्टिफिकेट लिया हुआ है, वो साल काम नहीं कर रहा, तो उसका एक्सपीरियंस खत्म हो गया, तो दोबारा जाता है, तो अगर वो फेल हो जाता है तो उसको दोबारा वापस उसको 15 दिन का कोर्स करना पड़ेगा, वो जिसके अंदर ट्रेनिंग लेगा वो 15 दिन की, फिर लेके फिर वो वापस जाएगा वहां पे और उसको जॉब मिल जाएगी। जॉब भी इजीली मिलेगी because of that experience certificate. ऐसे कोई आता है वो पता नहीं कैसा काम करेगा कैसा नहीं करेगा, एक भ्रम सा बना रहता है, तो उससे ये हुआ कि एक भ्रम दूर हो जाएगा।
सब बना रहा, श्योरिटी हो जाएगी सर्टिफिकेट से।
हाँ, या
अप्रैल पार्क बन रहा है यमुना एक्सप्रेसवे पे, ये इसकी कब तक उम्मीद है कि कब तक ये अपना फुल फ्लेज चालू हो जाएगा?
देखिए, आप अभी पहले बात कर रहे थे, हमारे यहाँ किसानों की प्रॉब्लम थी कि वो उनका कुछ कोर्ट केस थे, कुछ ऐसा था जिससे पोजीशन थोड़ा लेट हुआ, लेकिन अब पोजीशन काफ़ी मिल चुका है और हमारी कंस्ट्रक्शन शुरू हो गई है।
जी जी।
तो मुझे लगता है साल डेढ़ साल के बाद, 2 साल के अंदर वहाँ पूरी प्रोडक्शन स्टार्ट कर देंगे।
और आप कुछ संदेश देना चाहेंगे कि आपकी एसोसिएशन जो कर रही है, तो हमारे दर्शकों को कि किस तरह से आपकी एसोसिएशन से बेनिफिटेड हो सकते हैं
देखिए, आज सबसे ज़रूरी जो चीज़ है, हमें बिजनेस काम के अलावा हमें सस्टेनेबिलिटी के ऊपर हम चल रहे हैं, हम एनवायरनमेंट के ऊपर चल रहे हैं।
एनवायरनमेंट पे?
तो हमारी जो क्लस्टर है वो अभी एक तो हम यमुना एक्सप्रेसवे पे जो हमारा वहाँ क्लस्टर बना रहे हैं, वहाँ सब ट्रीज़ लगा रहे हैं, जिसके अंदर वो हम फ्रूट के पेड़ लगा रहे हैं अलग अलग रोड पे, different different kind of fruit. एक तो हमारी लेबर को फ्रूट भी फ्री मिलेगा और एनवायरनमेंट अच्छा होगा, पक्षी भी वहाँ आएंगे, और ये सब चीज़ें सोचते हुए कर रहे हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, लेबर को आज नहीं तो कल हमें लेबर के लिए कुछ आउट ऑफ the box जाके सोचना पड़ेगा, जिसके लिए मैंने सरकार से पहले भी प्रार्थना की है, अभी भी हम कोशिश कर रहे हैं वार्ता में, और उम्मीद है कि हम अपने काम में जल्दी कामयाब भी होंगे। मैं वर्कर्स के लिए, उनके लिए एक अलग से एक व्यवस्था बनाना चाहता हूं जिसके अंदर उनको रहने की सुविधा मिले,
ओके।
डोमेट्रिक सिस्टम हो, उनके नाम पे उनको फ्लैट्स मिल जाएं ताकि वो परमानेंट वहां रहें। कोविड के समय देखा कि सब वर्कर चले गए तो क्या हुआ? अगर यहाँ उनको बस रहने का ठिकाना होता तो वो नहीं जाते।
नहीं जाते।
तो कितने हमें सरकार ने बहुत मदद करी, सरकार ने हमें 65,000 लोगों के एड्रेस दिए, उन लोगों को बुलाया।
जी जी।
लेकिन इंडस्ट्री की जो बैकबोन है वो क्या है? वर्कर।
वर्कर।
तो हमें वर्कर का सोचते हैं, लेकिन इतने साधन नहीं होते कि हम कुछ खुद कर सकें।
हाँ, बिना सरकार की हेल्प के नहीं हो सकता है।
तो सरकार से वही हम चाह रहे हैं कि इस तरह का कोई सुविधा बन जाए कि वर्कर्स के रहने के लिए कुछ अरेंजमेंट अच्छा हो सके।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने हमें समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।
Thank you, धन्यवाद।